हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक टो नाम है रोनो गुपता और आज के टोटोरियल में मैं आपको बताने वाला हूँ एक्सल का एक ऐसा टूल जो आपको डेफिनेटली आना ही चाहिए अगर आपको ये टूल नहीं आता है तो आप इस वीडियो को शुरू से लेके अंतक जरूर देखियागा आए होफुली के छोटा सा यह जो वीडियो है मैंने जो बनाया है आपकी एक्सल की नॉलेज को अपडेट करें तो चलिए बेना किसी तरी के स्टार्ट करता हूं ये वीडियो लेट्स पेके इन oy Spain के टूल को समझाने के लिए मैंने यहाँ पे डेटा बनाकर रखा हुई आप tv के लिए मैं इस डेटा को पहले आपको समझा देता हूँ, यहाँ पे आप लोग देख पा रहाँगे, इस पूरी एक रो में ही यहाँ पका कुछ बड़ा डेटा है, इस डेटा में अगर क pant नम्हों यह चाहुँख कर और इस प्रॉबलम से फैसिंग कर रहा है तो की मैं टौपिक को कवर करना चाहूँगा कि कैसे ओप्छ होगी कैसे होगा प्रॉबलम तो मैं बताता हूँ आपको तो सीधे पहले जाना वोगा विल डायबन में उसके बाद आपको जाना है सीधे Freeze इस प्रकार से देखिए आपको वीडियो समझ में आ रहा होगा दूसरा ये कि आपका कॉलम भी कहीं भी शिफ्ट नहीं होना चाहिए तो वो भी देखते हैं फ्रीज में पहले आप वापस जाएंगे और अन्फ्रीज कर देंगे क्योंकि एक बार में एक ही फ्रीज हो रहा है तो अगर मैं अब नीचे जाऊँगा तो इसकी रो अपनी जगह से हिलेगी यानि की हेडिंग्स हिल जाएंगी अपनी जगह से दूसरी चीज कि अगर मैं कॉलम चाहता हूँ फ्रीज करना तो आप फर्स्ट कॉलम को क्लिक करेंगे और यहां थर्ड आप्शन मिलेगा आपक दो लोग कि सर अगरा अगर कोल फिक्स कर सकते हैं क्या यह एक साथ frak ने कर सकते तो जी बिल्कुल कर सकते हैं अप लोग सबसे पहले आपको कॉलम यानिकी एर रो यानिकी It इसका ये देखना होगा कि पहला cell किस पर dependent है जैसे कि one row और a column है इसका पहला cell है b2 क्योंकि ये row में आ जाएगा और ये column में आ जाएगा तो आप Honda का जो cell letters देख रहे हैं जिसका cell letters है b2 इसको आप fix करेंगे आप freeze pain पर जाएंगे unfreeze pain करेंगे पेले और उसको दुबारा से freeze pain excel की आई hopefully ये वीडियो आपको समझ में आ गया होगा अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो हमारी चैनल को subscribe करें इस वीडियो को like करें और अपने friend circle में share करें अगर आपके मन में कोई doubt है कोई भी query है तो mail करके या comment करके पूछ सकते हैं